नमस्कार दोस्तों, आज एक्सपायरी समाप्त हो चुकी है, खराब एक्सपायरी हुई है, बुल ट्रैप होते हुए नजर आए हैं। मैंने कल के सत्र में बोला था आपसे कि जिस तरह से एक दिन पहले बेयर ट्रैप होते हुए नजर आए थे ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से, मैंने बोला था बुल को ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है, लेकिन सत्रह चार सौ पे आपके करोड़ पोजीशन से ज्यादा थी तेजी की, वो सारे बुल आज ट्रैप हो गए। एक्चुअली उनकी वजह से ही लॉन्ग अनवाइंडिंग देखने को मिली है और निफ्टी में आप निचले साइड क्लोजिंग दिए हो, मेक और ब्रेक लेवल पे आप वापस आ चुके हो। कौन सा लेवल है ये? ये सत्रह तीन सौ का है। बहुत ही मुश्किल है, इसको बचाना जरूरी है। दूसरी एक और बात कहूंगा, आज के गिरावट में देखो Banknifty Nifty का जो डाइवर्जेंस हो रहा था वो कम से कम हो चुका है। आज दोनों ही बराबर गिरे हैं, खराब बात है। और एक और चीज, इसकी गहराई में जाओगे, बैंक निफ्टी में जो अंडर परफॉर्म कर रहे थे वो आपके पीएसयू बैंक थे, लेकिन आज एक्सपायरी के दिन जो गिरावट आई है वो पीएसयू बैंक के द्वारा ना होते हुए आपके प्राइवेट सेक्टर बैंक की वजह से गिरावट आई है, तो ये थोड़ा सा और खराब है। लेकिन एक और बात कहूंगा, जैसे आपका निफ्टी मेक और ब्रेक लेवल पे आ चुका है, बैंक निफ्टी अभी भी उससे अच्छा खासा दूर है अपने मेक और ब्रेक लेवल से, तो एटलीस्ट बैंक निफ्टी का थोड़ा बहुत सहारा है आपके पॉइंट्स के टर्म में। आइए इस एनालिसिस को आगे बढ़ाते हैं। बेस्ट पार्ट है, आज एक्सपायरी हो चुकी है, सारे ऑप्शन चेन के डेटा, काफी सारे बड़े डेटा एक्सपायर हो चुके हैं। आज उतने डेटा आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी चार्ट पे चलते हैं। सबसे पहले अगर आप निफ्टी का चार्ट देखोगे तो यहाँ पे एक रेड कैंडल बनी है, आप इसको बेरिश मारूबोजो भी कह सकते हो। ये ज्यादा डरावने वाली बात नहीं है, लेकिन इससे ज्यादा खराब बात जो है, अच्छे वॉल्यूम पे बनी है यार, बड़े वॉल्यूम थे आज, ये थोड़ा सा चिंता का विषय है। दूसरी बात है, इसने रेजिस्टेंस कहाँ से लिया? सत्रह चार सौ से, क्रॉस नहीं कर पाया, टिक नहीं पाया। इनफैक्ट यहाँ पे बुल्स की सारी पोजीशन थी और जैसे ये लेवल ब्रेक हुआ पूरे दिन का आपको समझ में आ चुका था कि आज हमसे ना हो पाएगा, क्योंकि एक करोड़ से ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट बैठे थे, लॉन्ग अनवाइंडिंग पड़ी देखने को मिल गई। सपोर्ट कहाँ से लिया? सत्रह तीन सौ से, आप जानते हो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, लेकिन इतना भी अच्छा नहीं है। अगर आप इसको जूम करके दो चीजों पे सिर्फ ध्यान दो। सबसे पहले ये जो डाउन ट्रेंड लाइन है बिल्कुल वहां से रेजिस्टेंस लिया है। इससे एक और चीज क्लियर होती है, हम तब तक बुलिश माइंडसेट नहीं बनाएंगे जब तक ये पर्टिकुलर लेवल निकल नहीं जाता है। चर्चा करूंगा थोड़ी देर में। दूसरी बात है, इसने सत्रह तीन सौ पचास के नीचे क्लोजिंग दी है। आपकी 200 डे मूविंग एवरेज लगभग उसके थोड़ा सा ऊपर एग्जिस्ट करती है, उसको ब्रेक कर देना बहुत खराब है। उसके अलावा आपने वीकली 50 मूविंग एवरेज को भी ब्रेक किया है आज, और ये सेकेंड दिन हुआ है, तो ये थोड़ा सा चिंता का विषय है कि बार-बार आप मेक और ब्रेक लेवल पे आ जा रहे हो। अगर बार-बार आओगे तो आपके तोड़ने की संभावनाएं भी बढ़ जाती है, जो कि बुल्स के लिए चिंता का विषय जरूर बन सकता है। यहां से चलते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर।
अगर आप 15 मिनट का टाइम फ्रेम देखोगे तो शुरुआत ही कैंडल ने ही आपकी ब्रेक कर दी सत्रह चार सौ को, और जैसे ही सत्रह चार सौ को ब्रेक किया आपकी कैंडल ने, इसने इसने डिसाइड कर दिया कि आज हमसे हो नहीं पाएगा, और उसका रीजन आप जानते हो ऑप्शन चेन से। बट फिर कहीं से भी कोई मीनिंगफुल रिकवरी नहीं आई। सत्रह चार सौ को आपने अप्रोच किया, लेकिन ऑब्वियसली तब तक आपके भालुओं का भी अटैक हो गया था और फंसे हुए जो बुल्स थे उनको निकलने की तड़प भी मची थी। तो अब आपका सत्रह चार सौ क्रॉस होना नहीं था, वहां से आप गिर गए। और सैड पार्ट है कि आप सत्रह तीन सौ के पास दिन के निचले स्तरों पर क्लोजिंग दे के आए हो। कोई बात नहीं, एक्सपायरी का दिन है, इसीलिए कल मैंने आपसे दो बात कही थी। सबसे पहले है ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है बुल्स को। दूसरी बात है, अगर आप तेजी की पोजीशन बना भी रहे हो इस वीक की एक्सपायरी में मत बनाना, नेक्स्ट वीक में बनाना। ये दोनों बातें कही थी और उसका रिजल्ट आज आपको आपके सामने देखने को मिल चुका है। बट एनीवेज, अगर आपने पोजीशन बनाई थी तो अभी भी आपकी उम्मीद टूटी नहीं है और तब तक रहेगी जब तक आपके क्लोजिंग बेसिस पे सत्रह तीन सौ नहीं टूटता है, आपका आखिरी सहारा। अगर हम यहाँ से चलते हैं ऑप्शन चेन पर, तो निफ्टी में ज़्यादा पोजीशन नहीं है, छोटी मोटी पोजीशन है, वो भी बेयर्स के साइड है। मैं आपको बता दूं सबसे इंपॉर्टेंट लेवल निकल के आ रहा है सत्रह चार सौ का। ध्यान से देखोगे वहां पे सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट है, पैंसठ लाख है, मीनिंगफुल कॉन्ट्रैक्ट है, इसकी बात कर सकते हैं हम लोग। अब आपके लिए पहला ही रेजिस्टेंस सत्रह चार सौ हो गया, अगर वो नहीं निकालता है तो हम लोग की मुसीबत बढ़ जाएगी और सत्रह तीन सौ ब्रेक होने की जो प्रोबेबिलिटी है वो भी बढ़ जाएगी। पैंसठ लाख कॉन्ट्रैक्ट है और आज लगभग 49 लाख कॉन्ट्रैक्ट जुड़े हैं नेक्स्ट वीक एक्सपायरी में, ये इंपॉर्टेंट बात है। सत्रह पाँच सौ पे भी अड़तालीस लाख कॉन्ट्रैक्ट है। सत्रह तीन सौ सपोर्ट के लिए है, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट कुछ भी नहीं है, सिर्फ बत्तीस लाख कॉन्ट्रैक्ट है, डिस्कस करने की जरूरत भी नहीं है, छोड़ दो। पुट कॉल रेशियो कल न्यूट्रल हुई थी, आज फिर से नीचे आ चुकी है। अच्छी बात है यार, नई एक्सपायरी में हल्के जा रहे हो तो ये आपका थोड़ा सा अच्छी बात है, समर्थन करने वाली बात है। 0.78 पे है। एडवांस डिक्लाइन रेशियो अगर आप ब्रॉडर मार्केट देखोगे, एक्सपायरी का खेल अपनी जगह है, लेकिन ब्रॉडर मार्केट में चिंता उतनी नहीं है, ये अच्छी बात है। एक्चुअली आपके स्टॉक में उस तरह की सेलिंग नहीं है जिस तरह की सेलिंग आपको इंडेक्स में देखने को मिल रही है। At the end of the day as a investor, as a broader market को जज करने वालों के लिए ये बिल्कुल भी खराब नहीं है। एडवांस डिक्लाइन 0.65 है, जिसका तरह की गिरावट इंडेक्स में है। इंडेक्स का एडवांस डिक्लाइन जानते हो आपका 0.3 के आसपास है, 15 शेयर बढ़े हैं, 35 शेयर लगभग गिरे हैं, तो उस हिसाब से तो ब्रॉडर मार्केट मजबूत था। उसके अलावा इंडिया विक्स वॉलेटिलिटी इंडेक्स काफी नीचे है। मैं ज़रूर मानता हूं कि इस वीक में ये ऊपर बढ़ेगी और 13.5 की तरफ अप्रोच करेगी, थोड़ा सा इसको बढ़ना है, तो ये बात ध्यान रखिएगा, वॉलेटिलिटी बढ़ते हुए नजर आएगी। यहाँ से चलते हैं बैंक निफ्टी में। बैंक निफ्टी में चर्चा करने के लिए ज़्यादा है नहीं। आज की कैंडल देखोगे तो बिल्कुल ही रेड कैंडल है, लेकिन काफ़ी छोटे वॉल्यूम पे है, अच्छी बात है ये। दूसरी बात है, आज अगर आप पीएसयू इंडेक्स को देखोगे, जो मैं आपसे बार बार चर्चा कर रहा हूँ, पीएसयू बैंक बिल्कुल नहीं गिरा है, फ्लैट है, जबकि आपकी ओवरऑल इंडेक्स गिरा है। उसके पीछे का रीजन है आपके जो बड़े बैंक है, प्राइवेट बैंक है, Axis bank, Kotak bank, HDFC, ICICI, ये चार सबसे बड़े बैंक, प्राइवेट सेक्टर के बैंक, चारों में ही बड़ी कमजोरी देखने को मिली है, जिसकी वजह से आपका बैंक निफ्टी गिर गया। इसके पीछे पीएसयू बैंक का हाथ नहीं था। एनीवेज, बैंक निफ्टी में एटलीस्ट आपकी क्लोजिंग चालीस हजार से काफी ऊपर है, तो आपके लिए वो चिंता का विषय नहीं है जो कि निफ्टी में है। उसके अलावा मैं एक और बात करूंगा, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में अगर आप जाओगे तो बैंक निफ्टी में बिल्कुल एक तरफा गिरावट हुई है। कल चर्चा की थी तीन रेजिस्टेंस की, सबसे पहले चालीस सात सौ का, वहीं से घूम गया <laughs> वहीं से घूम गया, पहले ही सपोर्ट से, पहले ही रेजिस्टेंस से इनफैक्ट घूम चुका है। जो आपका दिन के दौरान सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट था आपके ऑप्शन चेन को लेके चालीस पाँच सौ का, वहां पे सबसे ज्यादा पोजीशन थी, वो भी टूट गई। यानी जो लॉन्ग अनवाइंडिंग आपकी निफ्टी में देखने को मिली है, वो सेम चीज बैंक निफ्टी में भी देखने को मिली है। बैंक निफ्टी में भी बुल्स फंसते हुए नजर आए हैं आज। उसके अलावा आप ऑप्शन चेन में जाओगे तो बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन में ऐसा कोई भी डेटा नहीं है, एक्सपायरी हो चुकी है, बिल्कुल डेटा नहीं है, इसको डिस्कस भी नहीं करना है। बैंक निफ्टी का एडवांस डिक्लाइन आप देख सकते हो, एक भी शेयर आज ऊपर नहीं था, चाहे पीएसयू चाहे प्राइवेट बैंक, बारह के बारह शेयर गिरे हुए थे। तो आज बैंक निफ्टी के जो ब्रॉडर मार्केट है वो काफी खराब थी इंडेक्स के केस में। Put call ratio bank Nifty का जीरो पॉइंट एट है, ये भी हल्का है, ठीक ठाक है, कोई चिंता का विषय नहीं है। अब सिंपल है, सबसे पहले स्ट्रेटेजी हमारी रहेगी वेट एंड वॉच। क्यों? क्योंकि आज एक्सपायरी थी, ज्यादातर डेटा खत्म हो चुका है और एक्सपायरी के मूव जो आते हैं कई बार मैकेनिकल रीजन से होते हैं, तो उनके बेसिस पे आपको नेक्स्ट वीक में बिल्कुल आज के एक्शन को देख के आपको फोरकास्ट नहीं करना चाहिए। ये टेक्निकल बात बता रहा हूँ। दूसरी बात है, अगर आपकी तेजी की पोजीशन है, आपकी अभी उम्मीद खत्म नहीं हुई है, निफ्टी में सत्रह तीन सौ के नीचे क्लोजिंग नहीं मिली है, अभी भी आप अपनी तेजी की पोजीशन एटलीस्ट कैरी कर सकते हो। और आपकी इंट्राडे में जो स्टॉप लॉस आएगी सत्रह दो सौ पचास की आएगी, क्लोजिंग बेसिस पे जो आएगी वो सत्रह तीन सौ की आएगी। जब तक ये दोनों चीजें वॉयलेट नहीं होती है तब तक ठीक है, आप यहाँ पे एक दिन देख सकते हो, क्योंकि एक्सपायरी का दिन था, वॉलेटिलिटी जरूर रहती है। बैंक निफ्टी में अभी भी कंफर्टेबल है, कोई चिंता का विषय नहीं है। आपका सबसे क्रिटिकल लेवल है क्लोजिंग बेसिस पे चालीस हजार, उसके काफी ऊपर हो, और आपका इंट्राडे में थर्टी नाइन एट हंड्रेड उसके भी ऊपर हो, तो यहाँ पे उतनी चिंता का विषय नहीं है जितना आपके निफ्टी में है। तो वेट ऑन वॉच करते हैं, आपकी कोई भी पोजीशन होगी तो उसके बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन एक और अनाउंसमेंट है, आज रात आठ बजे आपके लिए एक बहुत महत्वपूर्ण वीडियो आने वाला है। वो आपको ज़्यादा चीज़ें बताएगा, काफ़ी आपको सीखने को मिलेगा और समझने को मिलेगा कि किस टाइप के घटनाक्रम हो रही है और सेबी किस तरह से एक्शन ले रहा है। बहुत मज़ा आएगा, बहुत ज़्यादा, उसको ज़रूर देखेगा। आपका कोई भी सवाल होगा तो लाइव स्ट्रीम में ज़रूर हम लोग ले लेंगे। Thank you so much for watching this video, I will see you again.